दर्शकों, क्या करना है आज आपको आपके दिन को सफल बनाने के लिए, क्या कहता है आज का नवरात्रा विशेष राशिफल आप सभी के लिए, इसे बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं जाने माने ज्योतिष आचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
जय श्री कृष्णा, जय माता की जय श्री हरि। वेरी गुड मॉर्निंग। जयकारा शेरावाली का, बोल सांचे दरबार की जय।
दर्शकों, आप सभी पंडित जी से जान सकते हैं आपकी परेशानियों और मुश्किलों से निकलने का हल, बस कुछ आसान से उपायों के साथ। बस आपको हमें कॉल करना है। हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होता रहेगा। कॉल करने के साथ बस आपको हमें अपना नाम, जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान बताना है। तो बस देर किस बात की, उठाइए अपना फोन और कर दीजिए हमें कॉल। चलिए उससे पहले जान लेते हैं मां कात्यायनी के बारे में।
या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ को प्रणाम करते हैं। आज नवरात्रि का छठा दिन है। आज के दिन माँ कात्यायनी की उपासना का विधान बताया गया है। माँ कात्यायनी की पूजा से शक्ति का संचार होता है, दुश्मनों का संहार होता है। विशेष तौर पे आज के दिन गोधूली वेला में माँ कात्यायनी का ध्यान करना सर्व मनोरथ पूर्ण करने वाला माना गया है। प्रत्येक सर्वसाधारण के लिए आराधना योग्य जो मैंने श्लोक बोला है, सरल है, स्पष्ट है। माँ जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए कंठस्थ कर लीजिए और आज के दिन इसका जाप कीजिए। हमारी जिन बहनों के विवाह में विलंब हो रहा हो, सुयोग्य जीवन साथी की प्राप्ति नहीं हो रही हो, तो आज माँ कात्यायनी की उपासना कीजिएगा, पूजा कीजिएगा, निश्चित तौर पर मनोवांछित वर की प्राप्ति होती है। माँ कात्यायनी को माँ दुर्गा की छठी शक्ति के रूप में जाना जाता है। नवरात्रि के छठे दिन कात्यायनी के इस अद्भुत स्वरूप की पूजा की जाती है। मन की शक्ति की देवी है माँ कात्यायनी। इनकी पूजा से, उपासना से सभी प्रकार की मन की जो इंद्रियां हैं उनको वश में किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। पापों का सर्वनाश करने वाली माँ कात्यायनी की जो महिमा है वो बहुत ही रोचक है। कहा जाता है कि कात्यायन ऋषि ने जप करके पुत्री के रूप में जिस शक्ति की कामना की, उसका भाव यही है कि मेरी सारी इंद्रियां मेरे वश में हो जाए, मेरा आचरण जो है वो पिता की तरह हो जाए और मन को पुत्री मानकर उसके लालन पोषण करूं उसका मैं। निश्चित तौर पे यदि अपने मन को अपनी पुत्री मान लिया जाए तो सारी बुरी शक्तियां, सारी बुरी सोच अपने आप समाप्त हो जाती है।
देवी कात्यायनी की आराधना का मतलब भी यही है। अर्थात माता कात्यायनी की पूजा से मन की आंखें खुल जाती है, सभी इंद्रियों को वश में किया जा सकता है। तो दोस्तों आइए अब शुरुआत करते हैं आज के नवरात्र विशेष राशिफल के बारे में। जीवन के हर क्षेत्र में, हर सेक्टर में सक्सेस पाने के कुछ सरल उपायों के बारे में शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, जो फैशन डिजाइनिंग से रिलेटेड है, उनके लिए आने वाला समय बहुत अनुकूल है। जॉब के लिए जो अप्लाई करना चाहते हैं हमारे दर्शक, वो आगे अप्लाई कर सकते हैं। निश्चित तौर पे मेहनत के मुकाबले 63% सफलता का योग बन रहा है। पश्चिम दिशा की तरफ मुख करके सफलता प्राप्ति मंत्र को 51 बार रोज पढ़िएगा। अगली जो राशि वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के जो हमारे दर्शक हैं, यदि आप अपनी किस्मत फिल्मी दुनिया में आजमाना चाहते हैं, मीडिया लाइन में आजमाना चाहते हैं, तो आपके लिए एक सुंदर समय है, अच्छा समय है। संतान की सफलता का बहुत ही अच्छा योग है और हमारे बच्चों की सफलता में ही हमारी सफलता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। 32 बार रोज सफलता प्राप्ति मंत्र जरूर पढ़िएगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आने वाले दिनों में कार्य क्षमता पे थोड़ा सा इंपैक्ट आ सकता है। आपका जो एनर्जी लेवल है वो थोड़ा लो हो सकता है। रुक रुक कर, रह रह कर कुछ हर्डल्स का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन आपको सतर्क रह के, जैसे हमारी जो फौजी हैं बॉर्डर के ऊपर सतर्क रहते हुए देश की रक्षा करते हैं, तो आपको भी सतर्क रहते हुए तमाम बाधाओं से, तमाम हर्डल से मुकाबला करना है, तभी आपको सक्सेस मिलेगी। You can get the success after putting so many efforts. सफलता प्राप्ति मंत्र रोज 21 बार जरूर पढ़िएगा।
पंडित जी, आगे की राशियों की तरफ बढ़ने से पहले एक दर्शक हमारे साथ जुड़ी हैं, गीता जी हैं बीकानेर से, जो कि अपनी बहन शिवानी के लिए जानना चाहती हैं। शिवानी जी की जन्म की तारीख है 23/12/1985 और उनके जन्म का समय है सुबह का 10:35 का। गीता जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में, अपना सवाल पूछिए।
जय श्री कृष्णा पंडित जी।
जय श्री कृष्णा बेटा, जय माता की।
हाँ जी पंडित जी, मुझे ये पूछना था कि जो मेरी कज़न है शिवानी, उसकी क्या मैरिज नहीं हुई है अभी तक और वो 31 साल के करीब होने लगी है, तो उसकी मतलब कि कोई बात बन ही नहीं रही है। तो ये पता करना था कि उसकी शादी कब तक हो पाएगी, कौन सा ऐसा ग्रह जो कि उसकी इतनी बाधा आ रही है।
बेटा इसकी आपने सर्प दोष की पूजा करवा ली क्या?
देखिए गीता, आपकी सिस्टर की kundli में जो बेसिक प्रॉब्लम है वो जो दिखती है वो ये है कि एक तो कालसर्प दोष है, सीवियर कालसर्प दोष है, वो भी लक फैक्टर से बन रहा है। भाग्य स्थान से सर्प दोष का बनना लक फैक्टर को डाउन कर देता है, भाग्य को कम कर देता है। दूसरा, 18 साल की राहु की महादशा चल रही है, तो इनकी निश्चित तौर पे विवाह का योग है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इनकी शादी का योग नहीं होगा, लेकिन इनकी शादी का योग बनेगा नेक्स्ट जुलाई में, जून जुलाई 2017 में इनके विवाह का योग बनेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। और आज तो माँ कात्यायनी का दिन है, आज के दिन माँ कात्यायनी की पूजा करें, माँ कात्यायनी के मंत्र का जाप करें। छठ का दिन है, माता के मंदिर में जाके चुनरी श्रृंगार का सामान अर्पण करें, नियमित रूप से नियम मान लें। यदि इनको विवाह का सुख चाहिए तो केले के पौधे की पूजा करें, 21 बार, 51 बार, 108 बार भगवान विष्णु के मंत्र का जाप करते हुए केले के पौधे की परिक्रमा करें। विद इन 6 मंथ सुंदर सुयोग्य जीवन साथी की प्राप्ति होगी, इसमें कोई दो राय नहीं। जब समय मिले उस दिन जाके एक बार कालसर्प दोष की पूजा अवश्य करवा दीजिए। सूर्य आराधना अवश्य करें, इनके दाम्पत्य घर का मालिक सूर्य है, आदित्य हृदय का पाठ करें, सूर्य के समान तेजस्वी जो है वो पति रूप में प्राप्त होते हैं।
तो दर्शकों, अगर आपकी भी कोई समस्या है जिसका आप समाधान जानना चाहते हैं हमसे, तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। पंडित जी, अभी के लिए भरतपुर से भी एक दर्शक हमारे साथ जुड़ी हैं, सपना जी हैं। इनकी जन्म की तारीख है 28/4/1975। उनके जन्म का समय है सुबह का 5:20 का। सपना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। अपना सवाल पूछिए।
हेलो।
जी सपना जी, अपना सवाल कीजिए।
हेलो गुरुजी नमस्कार, जय माता दी।
जय माता की बेटा।
गुरुजी मेरे नाम से माइंस लगी हुई हैं, तो वो उनका काम नहीं हो रहा है, 4 साल से 3-4 साल से अटका हुआ पड़ा है। उस चक्कर में आपसे कोई उपाय जानना चाह रही थी। काम नहीं बनते मेरे कोई भी जी कोई।
देखो बेटा सपना, पहली चीज़ तो ये है कि आपकी जो जन्म राशि जो है वो वृश्चिक राशि है। वृश्चिक राशि पे शनि की साढ़े साती चल रही है। आपके नौकरी के घर का और व्यापार के घर का जो स्वामी है शनि, वो साढ़े साती से पीड़ित है। जब वो ही साढ़े साती से पीड़ित हो जाए तो माइंस या टेक्निकल या लोहा या मशीनरी, इन सब में आपको बेनिफिट नहीं हो सकता है। तो यदि आप चाहती हैं कि आपको संपूर्ण सुखों की प्राप्ति हो, आपकी माइंस में आपको पॉजिटिव रिजल्ट आए, तो उपाय तो सरल उपाय है। लोहे का छल्ला आपको धारण करना है, 6.25 रत्ती का तिकोना मूंगा आपको चांदी के अंदर मंगलवार के दिन अनामिका उंगली में धारण करना है। 8 चांदी के चंद्रमा खरीद के लिए आइए। हर सोमवार को एक एक चंद्रमा भगवान शिव को अर्पण करना है, शिवलिंग पे अर्पण करना है। 8 सोमवार तक आपको ऐसा करना है।
और नियमित रूप से सुंदरकांड का मंगलवार शनिवार का पाठ करना है। एक महीना आप हमारे हिसाब से चलिए, निश्चित तौर पे यही बंद पड़ी जो माइनिंग है, यही माइनिंग आपको बेनिफिट देने लगेगी, इसमें कोई दो राय नहीं। बाकी सब कुछ अच्छा है, आपके ग्रह बहुत अच्छे हैं, लेकिन चंद्रमा जो बेसिक है वो प्रॉब्लम यही है कि नीच का चंद्रमा है और वो ही आपको नुकसान पहुंचा रहा है।
पंडित जी अभी के लिए एक और दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, गोपाल जी हैं सुजानगढ़ से, जो कि अपने पुत्र नंद किशोर के बारे में जानना चाहते हैं। नंद किशोर जी की जन्म की तारीख है 31/1/1987 और उनके जन्म का समय है रात का 10:15 का। गोपाल जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में, अपना सवाल पूछिए।
हाँ जी गुरु जी प्रणाम।
शुभ आशीर्वाद, जय श्री कृष्णा, जय माता की।
हाँ गुरु जी, एक तो मेरे बच्चे के लिए पूछना है, उसकी सगाई नहीं हो रही, शादी नहीं हो रही अभी तक।
देखिए गोपाल जी, आपके बेटे जो नंद किशोर है, इनका जन्म राशि अलग है, बोलता नाम अलग है। बोलते नाम से इनको जो है शनि की साढ़े साती चल रही है। लोहे का छल्ला मध्यमा उंगली में धारण करवा दीजिए। दूध, दही, चावल, सफेद चीजों का सेवन सूर्यास्त के बाद बंद करवा दीजिए। दूसरा, इनकी जन्म kundli में सप्तम भाव में विवाह के घर में मंगल और राहु की युति बनी हुई है, कालसर्प दोष बना हुआ है। मंगल और राहु जब साथ हो जाता है तो अंगारक योग बन जाता है। मंगल को अष्टमेश होने का दोष है। kundli ये कहती है या तो विवाह होगा नहीं, और विवाह हो तो विवाह का सुख नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा, इस बच्चे की शादी से पहले तय होने के बाद एक अर्क विवाह होता है, वो जरूर करवा लीजिएगा। जैसे लड़कियों का घट विवाह होता है, वैसे लड़कों का अर्क विवाह करवाया जाता है जिनकी kundli में दोष हो। एक बार इस बच्चे को उस दिन लेके चले जाइए, वह मंगलनाथ में भात पूजा करवा लीजिएगा और उसके साथ साथ में कालसर्प दोष की पूजा भी करवा लीजिएगा। जहां तक हमारी कैलकुलेशन है, अगले साल फरवरी 2017 के पश्चात में इसका विवाह का योग बन रहा है। जो उपाय बताए हैं, जो पूजाएं बताई हैं, वो अवश्य करवाइएगा।
तो चलिए दर्शकों अभी के लिए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं नवरात्रा विशेष राशिफल कर्क, सिंह और कन्या राशि वाले सभी जातकों के लिए।
कर्क राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं और स्पेशली जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड हैं, उनके लिए समय थोड़ा अनुकूल नहीं है। डंडे खाने के भी दिन आ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा पॉलिटिक्स करते वक्त। जीवन में सक्सेस पाने के लिए you have to do hard work, कड़ी मेहनत। निश्चित तौर पर आने वाले कुछ महीनों में अगर काम की प्लानिंग करेंगे तो सक्सेस मिलेगी, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। सफलता प्राप्ति मंत्र का रोज 21 बार जाप कीजिएगा। अगली जो राशि वो है सिंह राशि। सिंह राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, स्पेशली जो आर्टिस्ट हैं, कलाकार हैं उनको अपनी कला के प्रदर्शन का सुनहरा अवसर प्राप्त हो सकता है। सक्सेस जो है वो आपके द्वार पे खड़ी हुई है। माता की कृपा का प्रसाद आपको लगातार मिलता रहेगा और इस प्रसाद को संभाल कर रखिएगा, आपके लिए बेटर रहेगा। सफलता प्राप्ति मंत्र का पाठ पूर्व दिशा की तरफ मुख करके 53 बार पढ़िएगा। अगली जो राशि वो है कन्या राशि। कन्या राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, स्पेशली जो एक्टिंग फील्ड से हैं, थिएटर फील्ड से हैं, उनको अपना हुनर दिखाने का अवसर मिलेगा। कोई बड़ा स्टेज शो भी आपका हो सकता है। आने वाले कुछ महीने जो हैं वो खुशियों से भरे हो सकते हैं। माँ की विशेष कृपा है। माँ तो माँ है, बच्चों पे तो हमेशा प्रसन्न रहती है। पुत्र कपूत हो सकता है लेकिन माता कभी कुमाता नहीं हो सकती है। माँ की आराधना कीजिए नवरात्रि के दिनों में, और जिसने आपको जन्म दिया उसके तो चरणों को धो के पीजिए। आज आप इस संसार में हैं और भोग रहे हैं तो because of your mother only. और कोई आपको ये कोई सतयुग से पहले की ऋषि मुनियों वाली दुनिया नहीं है कि एक भगवान ने आंखें बंद करी और बच्चा हाथ में आ गया। हाँ, यहाँ आपकी माँ 9 महीने तकलीफ पाती पेट में रख के, उसके बाद में आपको जन्म दिया। 70 साल की उम्र में, 80 साल की उम्र में आप कहते हैं कि चलो अब आपको वृद्धाश्रम छोड़ देते हैं। कल परसों की अखबार की एक पेपर थी, न्यूज़ थी, जयपुर की न्यूज़ थी कि वृद्धाश्रम में ही महिला की मृत्यु हो गई। बच्चों ने और बेटियों ने भी स्पेशली ये फ़ोन करके कह दिया कि आप ही कर दीजिए अंतिम संस्कार, हम नहीं आ सकते। धिक्कार है मनुष्य जीवन पे, आप पैदा होने पे धिक्कार है। तो नवरात्रा में कम से कम ये संकल्प करेंगे कि माँ का अनादर नहीं करेंगे, पत्नी का अनादर नहीं करेंगे, पुत्री का अनादर नहीं करेंगे, दूसरी महिलाओं को गलत दृष्टि से नहीं देखेंगे। कम से कम ये संकल्प तो हम कर सकते हैं। जब ये संकल्प कर लेंगे तो जीवन तो वैसे ही सुधर जाएगा। तो उत्तर दिशा की तरफ मुख करके 33 बार रोज सफलता प्राप्ति मंत्र का जाप कीजिएगा।
तो दर्शकों, फिलहाल के लिए वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, पर आप कहीं मत जाइएगा, जल्द वापस लौटते हैं आपके इस पसंदीदा कार्यक्रम good luck tips में।